नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी स्टूडेंट्स का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Tricky में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं TET पर, यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट या कह सकते हैं शिक्षक पात्रता परीक्षा। आप सभी को पता है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा की वैलिडिटी या तो सात साल होती थी या तो पाँच साल होती थी, इस प्रकार से शिक्षक पात्रता परीक्षा की वैलिडिटी होती थी। लेकिन अब इस वैलिडिटी को बढ़ा करके लाइफ टाइम कर दिया गया है, जिसका सर्कुलर दोस्तों जारी हो चुका है, यानी कि कह सकते हैं कि नोटिस आ चुका है। और यह जो दो दोस्तों बदलाव था यह किया गया था केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जी के द्वारा। तो दोस्तों संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर यदि नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आप अध्यापक शिक्षक पात्रता परीक्षा national council for teacher education, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या आपका सर्कुलर दोस्तों 9 तारीख 9/6/2021 का सर्कुलर आया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि all secretaries commissioners of education of state government, यानी कि जितने भी स्टेट गवर्नमेंट हैं इनके लिए यह दिया गया है। और आपका सब्जेक्ट क्या है आप देख सकते हैं, सब्जेक्ट क्या है, extension of validity period of teacher eligibility test certificate. दोस्तों जितने भी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट हैं उनके लिए इस नोटिस में कहा गया है, इस सर्कुलर में कहा गया है। और कब तक, कब से आपके ये सभी मान्य होंगे तो ये देखिएगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सीधे सीधे मुद्दे पे बात करते हैं, the validity period of TET. दोस्तों अगर आप इस नोटिस को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप से अगर आप जुड़ जाएंगे वहां पर मैं इस नोटिस की पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या आप टेलीग्राम पर जाकर के Exam Tricky सर्च कर सकते हैं, Exam Tricky भी सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा लोगो आपको लगा मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मैं पूरा नोटिस आपको वहाँ पर दे दूंगा। यहाँ पर आप देख लीजिए, the validity period of TET qualifying certificate for appointment unless otherwise notified by the appropriate government would remain validity for life, यानी कि जो इसकी वैलिडिटी होगी उसको पूरी लाइफ के लिए कहा गया है, यानी कि होल लाइफ के लिए कहा गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप कि जो 11/2/2011 से है, जितने भी पीछे के TET हैं, यानी कि जो आपके स्टेट गवर्नमेंट्स के TET हैं या जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट्स के TET हैं, इसकी वैलिडिटी को बढ़ा दिया जाएगा। जितने भी स्टूडेंट्स 11/2/2011 से हैं इन सभी को बढ़ा करके कर दिया जाएगा लाइफ टाइम। तो ये कहा गया है स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा और जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट है सभी को यह निर्देश दिया गया है। अब मानना या ना मानना ये उनके ऊपर है। जैसा कि आप सभी को पता है कि या तो पाँच साल मान्यता होती थी या तो सात साल मान्यता होती थी। अब उस मान्यता को रिन्यूअल कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। ग्यारह दो दो हज़ार ग्यारह के बाद में जितने भी सर्टिफिकेट्स थे सबकी मान्यताओं को बढ़ाने के आदेश दे दिए गए हैं। तो दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।